बस एक सवाल में आज सबके चाहिए थे actor Pawan Malhotra, most versatile and committed actor.
सभी देखने वालों को pawan malhotra का हाय, नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम।
शाहरुख खान की अगर हम बात करें, वो भी उसी इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं, आप भी उसी इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं कि आपने भी थिएटर बहुत किया, उन्होंने भी थिएटर किया, उनके साथ आपने बाद में परदेस और डॉन फिल्म की और सर्कस में भी आप उनके साथ दिखे थे। कभी-कभी दिमाग में ये आता है शाहरुख खान की किस्मत ऐसी चमकी कि बस।
हम दोनों ने अलग-अलग राह पकड़ी। उनका जो अप्रोच है और एक्टिंग स्टाइल है, मेरा उससे बिल्कुल अलहदा है, you know. मैं इसीलिए हमेशा बोलता हूँ मैं pawan malhotra हूँ, you know, वो शाहरुख खान है, कोई अमिताभ बच्चन है, कोई सबकी अपनी अपनी जगह है। इसीलिए जो नए लोग कभी स्टूडेंट्स पूछते हैं तो मैं कहता हूँ पर आप अगर शाहरुख खान बनना चाहोगे तो वो तो है, आप अगर अमिताभ बच्चन बनना चाहोगे तो वो तो है, आप शत्रुघ्न सिन्हा बनना चाहोगे, हैंग हैंग करना होगे तो वो तो है। आप अपने जगह बनाइए, आप, आपको क्या सही लगता है, मुझे सही लगा इस तरह से किरदार निभाना। जेस्चर्स और मैनरिज्म्स तो मैं, मेरी कई फिल्मों में है, इसका मतलब मैं सोच सकता हूँ और कर सकता हूँ, you know, पर मैं उसको उसी फिल्म में छोड़ देता हूँ।
आपकी ये फिल्म बाग बहादुर, जो क्रिटिक्स ने भी, समीक्षकों ने भी उसे खूब सराहा, खूब सराहना में, स्पेशली आपकी अदाकारी लाजवाब थी, बेमिसाल थी। वो अलग तरह के डांस स्टेप्स थे उसमें, हाँ, उसके लिए आपने खूब मेहनत की थी, तैयारी की थी।
छाओ।
Tell us something about that.
देखिए, हुआ यूं कि मैं सईद मिर्ज़ा साहब का प्रोडक्शन मैनेजर था, फिर नुक्कड़ सीरियल उनसे मिला और फिर एक वो स्क्रिप्ट लिख रहे थे सलीम लंगड़े पे मत रो फिल्म की, और मैं उनके साथ यूं ही वो इलाका देखने के लिए एक रात गया भी था और मैंने कभी नहीं सोचा था कि वो फिल्म मुझे मिलेगी। और फिर जो भी हुआ, कुछ सर्कमस्टांसेस भगवान की कृपा कहिए, कुछ कहिए, फाइनली सलीम लंगड़े का रोल मेरी झोली में आ गया। शूटिंग के बाद पोस्ट प्रोडक्शन चल रही थी और मेरा एक मैगजीन के कवर पे मेरी फ़ोटो थी जो बुद्धदेव दास गुप्ता जी ने कैलकाटा में देखी और उनका कहना है कि मेरी आंखें उनको बहुत ही इंटरेस्टिंग लगी।
भाग गई। यस,
और उन्होंने कुछ लोगों से बात भी की तो उन्होंने बताया ये नुक्कड़ में था और इस तरह। और फिर वो मुझे बॉम्बे मिलने आए और बाग बहादुर उन्होंने मुझे एक, मैं एक टेलीफिल्म कर रहा था, उन्होंने वहाँ आके सेट पे मुझे जब सुनाई तो आधी स्टोरी में ही मैंने अपने आप से कहा pawan malhotra ये फिल्म तो करनी है।
करनी ही है।
भगवान का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि सलीम लंगड़ा का किरदार और वो फिल्म और उससे बिल्कुल अलायदा बाग बहादुर, एक फोक डांसर जो अपनी बॉडी को पेंट करता है ब्लैक एंड येलो और परफॉर्म करता है। 89 के दशक में हमने ये शूट की और बाग बहादुर में थोड़ी सी इस तरह की दिक्कत ज़रूर थी कि पेंट करना था तो फाइनली एनामल पेंट डिसाइड हुआ कि किया जाएगा क्योंकि बाकी सब पेंट्स क्रैक हो रहे थे और वहाँ लोग करते हैं दशहरे के टाइम में आंध्रा वगैरह में एनामल पेंट। तो मैंने अपने बाल निकालने थे और मैंने वो एक सिल्क, सॉफ्ट सिल्क एन फ्रेंच ले गया था, किसी ने बताया खूब सारा, उस पर लिखा था दस मिनट, मैंने लगाया और फिर मैं नहाने गया, मुझे लगा अभी सारे बाल निकल जाएंगे, पर पता चला कि नहीं, वो तो वाइप करना होता है, फिर से पड़ा, फिर उस दोबारा लगाया तो उस पूरी स्किन जल गई थी जगह जगह से। फिर वो एनामल पेंट जब होता था तो तीन साढ़े तीन घंटे मैं ऐसे खड़ा रहता था, पूरी बॉडी पे होता था, फेस से लेकर बैक, टोज, एवरीथिंग। और फिर मैं धूप में बैठता था उसको सुखाने के लिए, और शाम तक हल्का टेम्परेचर भी होता था। और शाम बहुत मुश्किल होती थी पैकअप के बाद, क्योंकि जैसे ही पैकअप होता था, हम तो गांव खेड़े में जाके जंगलों में शूटिंग करते थे, हमेशा डेढ़ दो घंटे की ड्राइव, तो सभी लोग गाड़ी में बैठ के चले जाते थे, लेकिन मैं फिर से उस स्टूल पे बैठता था और दो लोग तसले में मिट्टी का तेल डाल के मेरी मसाज शुरू करते थे, वो एनामल को निकालने के लिए, एनामल पेंट को निकालने के लिए। सलीम लंगड़ा की वजह से बाग बहादुर मिली, बाग बहादुर की वजह से मुझे ब्रदर्स इन ट्रबल, मैंने एक अंग्रेजी फिल्म की है जिसमें पहले सीन से लेकर आखिरी सीन तक मैं हूँ, इलीगल इमिग्रेंट्स के बारे में।
जी। जी। जी।
रॉबर्ट बकलर ने वो लंदन फिल्म फेस्टिवल में देखी तो वो मुझे ढूंढते हुए आए, तो उससे एक चेन बन गई।
जी। हमने आपकी जितनी भी फिल्में देखी हैं, हर एक फिल्म एक से विभिन्न है, अलग है, हर एक कैरेक्टर अपने आप में सक्षम है, अलग है। क्या कभी आपने इच्छा जताई है ये रोल अभी मुझे करना है, ये रोल मुझे चाहिए, ये रोल अभी तक नहीं मिला?
सच में नहीं कभी सोचा है मैंने, कभी नहीं सोचा कि इस तरह करना है, क्योंकि मुझे लगता है कि जब रोल आएगा, जैसे किसी ने एक बार ही मुझसे बोला कि फलां डायरेक्टर को मिलने जाओगे ना तो आंख में इंटेंसिटी रखना, मैं पागल हो गया हूँ, मैं तो actor हूँ, मैं ना सलीम लंगड़ा हूँ, ना ब्लैक फ्राइडे का टाइगर मेमन हूँ, ना मैं बाग बहादुर का गुन्नूराम हूँ। हम तो बहरूपी हैं और ज़ाती ज़िंदगी में एक्टिंग थोड़ी करेंगे कि मैं इंटेंसिटी रखूँ, वो जब कि, कि अगर विलेन कर रहा हूँ तो चाकू रखूँ।
हम कहते हैं ना कि अगर आप किसी चीज़ को अच्छे से जिएंगे वो दूसरी चीज़ में उसकी झलक तो आ ही जाती है, परछाई, और ऐसा ही थिएटर की परछाई आपकी एक्टिंग में भी आती है, और जो थिएटर के साथ जुड़ा हुआ हो वो बहुत ही बेहतर actor तो ज़रूर बन सकता है।
नहीं, उसका एक रीज़न है कि ऐसा सब जगह नहीं है। जैसे वहीदा जी से पहली बार जब मिला था तो उन्होंने मुझसे पूछा था आप एनएसडी से हैं, तो मैंने कहा नहीं, मैं किसी ट्रेनिंग स्कूल से नहीं हूँ। तो उन्होंने बोला था पर कितने सारे एक्टर्स हैं जो किसी ट्रेनिंग स्कूल से नहीं हैं पर फिर भी अच्छा काम कर सकते हैं। तो खैर मैंने उनको उस वक्त बोला था मेरी तारीफ़ मत कीजिए, मुझे आप, मैं एग्जिस्ट करता हूँ यही आपको पता है तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। पर एनीवे क्या होता है, थिएटर आपको बैक स्टोरीज सिखाता है, किरदार समझना सिखाता है, लेकिन जब आप फिल्मों में आते हैं तो एक कदम आगे, थिएटर से फिल्म ज़्यादा मुश्किल है। लोग कहते हैं थिएटर मुश्किल है, लेकिन दो महीने के रिहर्सल्स हम करते हैं और फिर सीक्वेंस में जाते हैं, scene one, scene two, scene three. Cinema में ऐसा नहीं होता है, सिनेमा में बहुत आगे पीछे होता है। बिल्कुल जब आप बिल्कुल तैयार हैं और डायरेक्टर बोलता है रोल, उस वक्त हो सकता है रिकॉर्डिस्ट बोले या डीओपी बोले या कोई और बोले कि अरे वो दिक्कत हो गई, तो आपको फिर रुक, तो ऑन ऑफ टेक्निक आपको आनी चाहिए। और टेक्निक और क्राफ्ट बहुत ज़रूरी है, लेकिन क्राफ्ट दिखना नहीं चाहिए।
मेन फोकस आपका रहा किरदार बहुत अच्छा होना चाहिए, and you have said no to so many film makers.
नहीं, वो देखिए आपको कहना पड़ेगा, एनीथिंग एंड एवरीथिंग करने की ज़रूरत नहीं है।
स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है इस फील्ड में, क्योंकि यहाँ तो चढ़ते सूरज को सलाम किया जाता है। कभी आप के पास काम की कमी रही?
नहीं नहीं, बहुत बारी रही। कई बार आप मना करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं। मैंने एक एक साल जब काम आ भी रहा है, क्योंकि देखिए एक बात तो सच है कि एक जगह बनने के बाद और कुछ नहीं तो टीवी तो आता ही रहता था।
टीवी भी आपने बहुत किया है।
और मैंने वो टीवी में भी, अगर मेरा टीवी का भी बॉडी ऑफ वर्क देखेंगे तो वो भी अपनी तरफ से चुन के किया कि तरह तरह का करें। और एक किस्म का, हमारे किस्म का, जब जो जिस तरह की कहानियों से हम जुड़ना चाहते थे, जब वो वाला टीवी रुका तो हमने भी पॉज ले लिया। और उसके बाद अगर एक दो स्टिंट किए भी तो वो पंद्रह बीस दिन महीने वाले, जो कि अच्छा रोल था, अच्छा सब्जेक्ट था, उन्होंने हमें लिया गाड़ी को धक्का मारने के लिए। हमें एक अच्छा रोल मिल रहा था। मैं तो रोल का भूखा हूँ। जैसे मुझे एक अरसा पहले एक डायरेक्टर एक दिन मिला और बोले, यार आप गायब हो जाते हो, फिर सडनली किसी एक चीज़ के साथ बहुत इंटरेस्टिंग आते हो।
उभर आते हो।
तो मैंने कहा वो तो भगवान लाता है, लेकिन मैं तो शिकारी हूँ, मचान पे बैठा हूँ पेशेंस के साथ, जब शिकार आएगा तो उस पर I pounce on it. So you have to sometimes wait for the right opportunity. बाकी जो हिस्से में होगा वो आपको मिलेगा। और मेरे पास तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। एक ब्रिक लेन फिल्म थी, मैंने वो उनसे पूछा भी कि आप मुझे बोल रहे हो, बार बार मुझसे मिल रहे हो, तो इसका मतलब आप मेरे बारे में सोच रहे हो। और मैंने एक हिंदी फिल्म यहाँ की साइन कर ली, उन्होंने बोला हम पोस्टपोन कर देंगे, we can't tell you now. Finally they चार सौ लोगों को उन्होंने दिल्ली, बम्बई और कलकत्ता में ऑडिशन किया था। And director said he is the only one who understands my role. And I had to play a fat, dark guy, Bengali from Bangladesh. I went to London, did the workshop. They had to do that cast for me to do that makeup, you know, make me look fat and dark. And still I couldn't do that film, you know, because of two days of that other date which, you know, it happened. तो वो हिस्से में नहीं था।
और आपने दो नेशनल अवार्ड्स भी अपने नाम किए हैं।
फिल्मों को मिले, बाघ बहादुर को बेस्ट फिल्म नेशनल अवार्ड मिला, सलीम लंगड़े पे मत रो को best Hindi film national award मिला एक ही साल में। मुझे नेशनल अवार्ड मिला फ़कीर फिल्म, गौतम घोष की फिल्म 98 में।
फकीर फिल्म के लिए, एग्जैक्टली।
I was so happy because suddenly मेरे डायरेक्टर ने मुझे फ़ोन करके जब बताया, और जिस दिन मुझे अवार्ड मैं लेने गया हूँ उस दिन सुबह रिहर्सल हुई है, और मैं दिन भर सोचता रहा कि जब मैं शाम को प्रेसिडेंट के सामने जाऊँगा तो उनको विश कैसे करूँगा। और दिन भर एक्चुअली सोचता रहा, हेलो या हाय थोड़ी बोल सकते हैं, या नमस्कार बोलूँगा, या प्रणाम बोलूँगा, या कैसे हैं सर, या सिर्फ झुक जाऊँगा। और शाम को जब फाइनली मैं स्टेज पे चढ़ना शुरू हुआ मेरा नाम अनाउंस होने के बाद, तब भी मैंने सोच नहीं पाया था क्या बोलूँगा। और चांस की बात है, जब मैं उनके बिल्कुल नज़दीक पहुंचा तो ऑलिव यूनिफॉर्म में, एक आर्मी यूनिफॉर्म में कोई उनके पीछे खड़ा था, और मेरे मुंह से अपने आप निकला, जय हिंद सर।
क्या बात।
और I am very happy and I feel very proud कि मुझे नेशनल अवार्ड मिला है। और uh, किसी भी actor के लिए कोई भी परफॉर्मिंग मेरे लिए फ़ख्र की बात है।
फख्र की बात होती है।
और मैं हमेशा कहता हूँ कि भीमसेन जोशी साहब भी अगर गा रहे होते और ताली नहीं बजती तो उनको लगता कि आज मैंने कुछ गड़बड़ गाया है।